बॉलीवुड के सुपरस्टार akshay kumar की प्रेम कहानियां भी उनकी तरह ही बहुत मशहूर रही हैं। बॉलीवुड की कई हीरोइनों से इश्क लड़ा चुके हैं। akshay kumar को खिलाड़ी कुमार भी कहा जाता है और ये नाम उन्हें इसलिए मिला क्योंकि एक दौर में उनकी खिलाड़ी सीरीज की फिल्में बहुत सफल रही थीं। akshay kumar का स्वभाव उन्हें दिए गए नाम की तरह ही खिलंदड़ किस्म का है। इश्क के मैदान में खिलाड़ी akshay kumar ने कई चौके छक्के मारे हैं। ऐसा कहा जाता है कि akshay kumar एक साथ तीन-तीन लड़कियों से इश्क लड़ाते थे। असल में akshay kumar की कितनी प्रेमिकाएं थीं, ये तो वही जाने, लेकिन बॉलीवुड में उनका अफेयर इन सात हीरोइनों के साथ था। आइए जानते हैं कौन थी वो एक्ट्रेस। बॉलीवुड की खूबसूरत अभिनेत्रियों में से एक आयशा जुल्का का नाम akshay kumar के साथ सबसे पहले जोड़ा गया। आयशा ने साल उन्नीस सौ बानवे में फिल्म खिलाड़ी में akshay kumar के साथ काम किया। फिल्म जबरदस्त हिट हुई और ये दोनों कलाकार रातों रात स्टार बन गए। दर्शकों ने akshay kumar और आयशा जुल्का की जोड़ी को बहुत पसंद किया। इस फिल्म के दौरान ही akshay kumar और आयशा जुल्का के अफेयर की खबरें भी तेजी से फैल रही थीं। दोनों ने कभी इस बात की पुष्टि नहीं की, लेकिन कुछ समय तक ये दोनों अपने अफेयर को लेकर चर्चा में रहे। akshay kumar और आयशा जुल्का का ये रिश्ता ज्यादा समय तक नहीं टिक पाया और दोनों अलग हो गए। पूर्व मॉडल और बॉलीवुड अभिनेत्री पूजा बत्रा का नाम भी खिलाड़ी कुमार के साथ जोड़ा गया। कहा जाता है कि akshay kumar ने जब बॉलीवुड में कदम भी नहीं रखा था तब से पूजा बत्रा से उनकी इश्कबाजी चल रही थी। उस समय akshay kumar कुछ भी नहीं थे और पूजा बत्रा एक मशहूर मॉडल और बॉलीवुड अभिनेत्री थी। उस समय पूजा बत्रा की वजह से akshay kumar को कई पार्टियों में एंट्री मिलती थी, लेकिन जैसे ही akshay kumar को बॉलीवुड में एंट्री मिली, उन्होंने पूजा बत्रा से किनारा कर लिया। मस्त मस्त गर्ल रवीना टंडन के साथ अक्षय का अफेयर काफी समय तक चर्चा में रहा। उस समय akshay kumar के साथ रवीना टंडन की जोड़ी को दर्शक बहुत पसंद करते थे। इस जोड़ी ने एक साथ कई हिट फिल्में भी दी हैं। फिल्म मोहरा का गाना टिप टिप बरसा पानी में akshay kumar और रवीना टंडन की केमिस्ट्री इतनी जबरदस्त थी कि आज भी लोग जब इस गाने को याद करते हैं, उनके सामने akshay kumar और रवीना टंडन का चेहरा आ जाता है। खबरों के अनुसार मोहरा फिल्म के गाने टिप टिप बरसा पानी की शूटिंग के समय akshay kumar और रवीना टंडन का जबरदस्त अफेयर चल रहा था। इस दोनों स्टार्स का अफेयर तीन साल तक चला। akshay kumar और रवीना टंडन के अफेयर की खबरें मीडिया में भी खूब चली थीं।
उस वक्त ये खबरें भी आई थीं कि रवीना टंडन अपने इस रिश्ते को लेकर बहुत सीरियस थी। वो akshay kumar से शादी कर घर बसाना चाहती थीं, लेकिन अक्षय इसके लिए तैयार नहीं थे। अक्षय की बेरुखी ही उनके रिश्ते के टूटने की वजह बनी और ये दोनों हमेशा के लिए अलग हो गए। नब्बे के दशक में akshay kumar और शिल्पा शेट्टी को बॉलीवुड के हॉट कपल में से एक माना जाता। akshay kumar प्रेम में मामले में इतने मंझे हुए खिलाड़ी थे कि एक प्रेमिका से ब्रेकअप होते ही उनकी दूसरी गर्लफ्रेंड तैयार हो जाती थी। akshay kumar और रवीना टंडन का ब्रेकअप होते ही रवीना की जगह शिल्पा शेट्टी ने ले ली। दोनों की नज़दीकियां इतनी बढ़ गई थीं कि जानने वालों को लगने था कि दोनों शादी कर लेंगे, लेकिन खिलाड़ी akshay kumar ने शिल्पा शेट्टी का दिल भी तोड़ दिया। akshay kumar का दिल उस समय ट्विंकल खन्ना पर भी आ गया। शिल्पा शेट्टी को ये बात बर्दाश्त नहीं हुई और उन्होंने akshay kumar से रिश्ता तोड़ दिया। ट्विंकल खन्ना और akshay kumar के बीच अफेयर तब शुरू हुआ जब दोनों साथ में फिल्म कर रहे थे। बता दें कि कभी राजेश खन्ना के ऑफिस में अक्षय काम मांगने गए थे, तब उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि उनकी ही बेटी के साथ वो प्रेम कर बैठेंगे। akshay kumar इतनी आसानी से शादी के बंधन में बंधने वालों में कहाँ थे। हम खबरों के अनुसार ट्विंकल खन्ना ने जब अक्षय से शादी की बात की तो उन्होंने इनकार कर दिया, लेकिन ट्विंकल उनकी बाकी प्रेमिकाओं की तरह नहीं थी। उन्होंने akshay kumar पर इतना दबाव डलवाया कि उन्हें शादी के लिए राजी होना पड़ा। शादी के बाद भी खिलाड़ी akshay kumar अपनी हरकतों से बाज नहीं आए। शादी के बाद akshay kumar का दिल प्रियंका चोपड़ा पर आ गया। दोनों ने कई फिल्मों में साथ काम किया। जब ट्विंकल खन्ना को इसके बारे में पता चला तो बात बहुत बढ़ गई। ट्विंकल ने अक्षय को प्रियंका चोपड़ा के साथ काम करने से साफ मना कर दिया। बाद में अक्षय ने भी प्रियंका से दूर रहने में ही भलाई समझी। इसके बाद akshay kumar इश्क के मामले में संजीदा हो गए और अपनी गृहस्थी पर ध्यान देने लगे। आज आलम यह है कि akshay kumar और ट्विंकल खन्ना को आइडियल कपल माना जाता है। शायद इसीलिए कहा जाता है कि सुबह का भूला यदि शाम को घर लौट आए तो उसे भूला नहीं कहते। akshay kumar और रेखा का लव अफेयर। यह बात साल उन्नीस सौ छियानवे की है। उस दौरान एक्टर akshay kumar रवीना टंडन को डेट कर रहे थे। ये दोनों अपने रिलेशनशिप को लेकर काफी सीरियस थे। कहा जाता है कि दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते थे, इसलिए दोनों ने गुपचुप तरीके से एक मंदिर में सगाई भी कर ली थी। फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी में अक्षय के साथ रवीना और रेखा को एक्टर के तौर पर नजर आई थीं। फिल्म की शूटिंग के दौरान इकतालीस साल की रेखा अट्ठाईस साल के akshay kumar पर दिल हार बैठी थी। फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी में एक्शन के साथ-साथ इंटीमेट सीन की भी खूब भरमार है। इस फिल्म में रेखा और अक्षय ने कई इंटीमेट सीन दिए थे।
फिल्म में akshay kumar और रेखा की बोल्डनेस फैंस को काफी पसंद आई थी। कहा जाता है कि फिल्म में इंटीमेट सीन्स और किस की वजह से ही रेखा और akshay kumar के बीच नजदीकियां बढ़ी थीं। कटरीना और अक्षय की जोड़ी पहली बार विपुल शाह की फिल्म नमस्ते लंदन में बनी। फिल्म हिट रही और दोनों की जोड़ी भी हिट हो गई। इसके बाद दोनों ने कई फिल्में साथ में की। इस बीच दोनों के करीब आने की खबरें भी आने लगीं। हालांकि मीडिया में दोनों ने कभी ये बात जाहिर नहीं होने दी। akshay kumar का जन्म 9 सितंबर 1967 को पंजाब के अमृतसर में हुआ तथा पंजाब में जन्मे akshay kumar कुछ समय तक दिल्ली में ठहरे तथा इसके बाद इनका पूरा परिवार मुंबई शिफ्ट हो गए तथा मुंबई में akshay kumar ने डॉन बॉस्को स्कूल से पढ़ाई की तथा स्कूली पढ़ाई के दौरान ही मार्शल आर्ट्स सीखने के लिए इन्हें बैंकॉक जाना पड़ दिया। akshay kumar का रियल नाम राजीव हरिओम भाटिया है तथा इन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखने के बाद अपना नाम akshay kumar रख लिए। akshay kumar ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत सौगंध से की थी तथा इस फिल्म में akshay kumar और शांति प्रिया मुख्य किरदार में थी तथा इस फिल्म में मुकेश खतरा, पंकज धीर और राखी जैसे कलाकार भी थे। akshay kumar की यह फिल्म हिट हुई थी तथा इस फिल्म के निर्देशक राज सिप्पी थे और इस फिल्म को इकबाल दुरानी ने लिखा था तथा akshay kumar अपने पहले फिल्म से ही एक्शन के लिए मशहूर हो गए। akshay kumar फिल्मों में करियर बनाने से पहले मॉडलिंग किया करते थे तथा मॉडलिंग के दौरान ही इन्हें फोटोशूट का ऑफर आया और इसके बाद ही अक्षय को फिल्मों में काम करने का मौका मिला। akshay kumar को शुरुआत में कई फिल्मों में काम करने का मौका मिला, लेकिन फिल्म मोहरा से अक्षय को पहचान मिली। साल उन्नीस सौ चौरासी में akshay kumar की 11 फिल्में रिलीज हुईं तथा इन फिल्मों का नाम ऐलान, मोहरा, मैं खिलाड़ी तू अनाधी, अमानत, सुहाग, जख्मी दिल, जालिम और हम है बेमिसाल, इक्के पे इक्का, ये दिल लगी, जय किशन है, जो अधिकतर फिल्में हिट हुई थीं। साल 2005 में आए akshay kumar की फिल्म गरम मसाला, जो कॉमेडी से भरपूर थी तथा दर्शकों को भी यह फिल्म काफी पसंद आई तथा akshay kumar का नाम 2015 से 2020 तक सबसे अधिक कमाई करने वाले मशहूर अभिनेता में शामिल है। साल 2006 में akshay kumar तथा कैटरीना कैफ की आई फिल्में हमको दीवाना कर गए काफी हिट हुई थी तथा दर्शकों द्वारा इस फिल्म में इनकी जोड़ी को काफी पसंद किया गया था। उसके बाद akshay kumar तथा कैटरीना कैफ कई फिल्मों में एक साथ काम किए, जिसमें नमस्ते लंदन, सिंह इज किंग, तीस मार खां, वेलकम, दे दनादन तथा सूर्यवंशी है।
अपनी फिल्मी अदाओं से दर्शकों को एंटरटेन करने वाले akshay kumar लाखों लोगों के दिलों पर राज करते हैं तथा वर्सेटाइल अभिनेता के रूप में akshay kumar अपनी कॉमेडी फिल्मों के लिए भी जाने जाते हैं। साल 2000 में आई फिल्म हेरा फेरी, जिसमें akshay kumar का अभिनय काफ़ी शानदार था तथा यह akshay kumar का पहला कॉमेडियन फिल्म था जिसमें अक्षय को काफ़ी पसंद किया गया तथा यह फिल्म सुपर डुपर हिट रही। akshay kumar अपने बॉडी तथा फिटनेस का काफ़ी ध्यान रखते हैं तथा वह हर रोज सुबह चार बजे उठते हैं तथा सुबह उठने के बाद स्विमिंग, योगा, स्ट्रेचिंग, एक्सरसाइज तथा मेडिटेशन करते हैं तथा ये अपने डाइट का भी बेखूबी ध्यान रखते हैं।